नमस्कार दोस्तों, बड़ी खवर सिक्षा सेवग, सिक्षा सेवग तालिय मरकज भाई बहनों के लिए हैं दोस्तों बिहार में लगवग अठैस अजार सिक्षा सेवग, सिक्षा सेवग तालिय मरकज के भाई बहन वर्ष 2009 से लगातार सिक्षा विभाग में बच्चों को स्कुल पहुंचाने एवं लाने एवं उन्हें कोचिंग की पढ़ाई करने साथ ही निरक्षर महलाओं को भी साक्षर करने की बड़ी जिम्मेदारी निके उपर है इसी बिच सरकार का एक और फर्मान सिक्षा सेवक सिक्षा सेवताली मरकच के भाई बहनों को के लिए जारी किया गया है जो आगे वीडियो में आप लोगों को बताएंगे लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेशन दोस्तों जो भी साथ ही चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सबस्काइब करें और नोटिफिकेशन को प्रायोजित बुनियादी सिक्षा में हुए हैं अधिगम हरास विश्यक्ष सिक्षा सिवकों को परसिक्षित करने के लिए राज अस्तरिये मास्टर ट्रेनरों का परसिक्षन दिनांक 1323 से 1523 नौमा ब्याच मतलब ब्याच के हिसाब से पूरे अठ्थैसो हजार बिहार के सिक्षा सिवक ताली मरकज भाई बहनों का जो मास्टर ट्रेनरों के द्वारा उसको ट्रेनिंग दिया जाएगा पर सिक्षित किया जाएगा उसके बाद फिर परतेक जहां जहां उसका केंद्र है वहाँ पर वो सिक्षा सिवक ताली मरकज भाई बहनु के दोरा बच्चों को पढ़ाय जाने का काम करेंगे क्योंकि बहुत सारे कोविड-19 में बच्चों को जो से अधिगम हरास हुआ है सिक्षा में जो हरास हुआ है उसको पूरा करने के लिए सरकार ने यह कदम उठाया है जिसमें बिहार के 800,000 सिक्षा सिवक सिवक ताली मरकाज भाई बहनों को सबसे पहले पर सिक्षित किया जाएगा कितने कलास तक की बच्चे को पढ़ाने का जो उसके जिम्यवारित दी गई है वो आगे हम आप लोगों को वीडियो में बताएंगे तो आप लोग अंतक जुरूर बने रहेगा दोस्तों तो इसमें जैसे देख रहे हैं कि आप परतेग जीला का जो मास्टर ट्रेनर है उस तरह से उसका लिस्ट जारी किया गया है बिहार सरकार के दुआरा और यह सिक्षा भी भाग जो है तो इस तरह से आप लोग बने रहे हैं सारी जनकारी हम इस वीडियो में आप लोगों को देंगे तो दोस्तों प्यापर कटिंग के माध्यम से आप लोगों को बताने कि हम कोशिस कर रहे हैं कि किस तरह से सिक्षा सेवक से उसक्ताली मरकज भाई बहनों को परसक्षित कर उसे बच्चों को पढ़ाने के जिवेवारी दी जाएगे आप यहां पर देख रहे हैं कि और अरंगाबाद जिल्ले के द्वारा जो 15 मास्टर ट्रेनरों जो भी गया था पटना में अपना प्रिसिक्षन लेने के लिए तो इस तरह से उस्टर ट्रेनर जब ट्रेनिंग लेकर के आएंगे तो शिक्षा सेवक को फिर वो परसक्षित करेंगे और परसक्षित होने के पांस तक के बच्षों का पढ़ाने का जिम्मा उन्हें दिया जाएगा तो दोस्तों देख रहे हैं वहां पर प्रसक्षित होंगे जिल्ला के शिक्षा सेवक यह और अंगाबाद जिल्ले का है इसमें और पूरे बिहार में और तीसो जिल्ला में यह लागो होगा और इस त 5 कलास तक के बच्चों को तो आगे भविश के लिए एक परकार का अधार बन रहा है महिला को पढ़ाते बच्चों को पढ़ाते हैं फिर भी उन्हें कम मांदे मिलते हैं तो एक प्रकार का इससे उसका एक आधार ही बन रहा है कि वो अपने एक लिए करके 5 के बच्चों को उन्हें पढ़ाने के जूए वारी दी जा रही है और इस अधार पर उन्हें आगे आने वाले भविष्व में उनका ये अधार बन रहा है कि शिक्षक का धर्जा जो उनका जो परमपरिक मांग है सरकार से वो एक उसका अधार बन रहा है तो दोस्तों यहाँ पर चलो देख चलिए देख लेते हैं पढ़ लेते हैं कि क्या है लिखा जिले में टोला अस्तर परकाजरत लगभग तेरसो अठारा सिक्षा सेवकों को परसिक्षित किया जाएगा यह वे बच्चों को पढ़ाने का काम करेंगे कोविड-19 के दुरान बच्चों की परभावित हुई पढ़ाई में सुधार को लेकर यह अभ्यान शुरू किया गया है शिक्षा सिवकों को परसिक्षित करने के लिए जिले के 15 मास्टर परसिक्षकों को राजस्तरिय परसिक्षर में भाग लेने के लिए पटना भेजा गया है सक्षरता डिपियो दया संकर सिंग ने बताया कि राज अस्तरिय परशिक्षकों में रंगाबाद परखंड में राजकुमार परशाद गुपता कुटुमबा से रचंदर सेखर परशाद साहू मतलब इस तरह से जो भी मास्टर ट्रेनर को पटना भेजा गया है उसका इस तरह से यहाँ पर दिया गया है तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं शिक्षा सिवगों को परशिक्षित किया जाएगा और जो अपने केंदर में पढ़ने वाले कक्षा एक से पांस तक के बच्चों को दो माह तक SCIRT द्वारा तयार अधिगम सामगरी से परतेक अक्षा की मुल अबधारनाओं को स्रल लेम सहज तरीके से गतिविधी तथा वर्क सीट के माद्नम से समझाएंगे मतलब अक्षा एक से पांस तक के बच्चों को दो माह तक उसे इस प्रकार का पढ़ाने का काम जिम्मा दिया जाएगा और दो माह तक इन बच्चों को पढ़ाएंगे और उसको फिर परते कक्षा की जो मूल आवधारना है बच्चों को सल तरीके और सहज तरीके से उन्हें गतिविधी के माद्धियम से वर्क सीट के माद्धियम से उन्हें समझाएंगे या सिक्षा सेवक सिक्षा सेवक ताली मरकज के भाई बहनों के द्वारा बताया गया कि वैस्विक महामारी COVID-19 के कारण पिछले दो वर्सों में विद्याले बंद रहे थे जिसके कारण बच्चों का पठन पाठन बाधित रहा इस अबधी में बच्चे एक कक्षा से दूसरी कक्षा में चले गए लेकिन कक्षा के हिसाब से बच्चों में सैक्षिनिक बिर्दी नहीं हुई परिणाम यह हुआ की कक्षा उनियन के बाद बच्चे नहीं कक्षा के अधिगम अस्तर पर नहीं पहुंच सके मतलब जिस लाइक था जब इसकूल बंद हुआ को बीड-19 में या जैसे की ठंदे की मौसम में जब विडियालय बंद हो जाते हैं तो बच्चे का जो पढ़ाय होना चाहिए अधिगम अस्तर तक उसको पोचना चाहिए वहां तक जब नहीं पोच्चे है तो उसको पूरा करने के लिए शिक्षा सिवगभाय भाई बहनों को यह मतलब बच्चिव को पढ़ाना पढ़ेगा और वो पढ़ाएंगे इसके अलावा प्रतेक वर्ष अतधिक गर्मिठंड या कारण भी विद्यालों में सिक्षन का अथकित करना पड़ता जिसे बच्चों में वर्ख सापेक साधिगम सती की स्थेती बनी रहती है तो इसी को पूरा कर देनर पठना में वह जो भीयाच वह गया इकी बाएंगे तो इस तरह से परकन रस्तर पर उसका जो भी होगा लिश्ट निकलेगा और फिर उस हिसाब से प्रतेक बिहार के प्रतेक जिल्ले में प्रतेक पर प्रकंद में फिर सिक्षा श्वक को आप लोग मतलब बच्चे को किस तरह से पढ़ाएंगे सारी बाते वहाँ पर master trainer को दोबारा आप लोगों को बताया जाएगा तो दोस्तों इस वीडियो में फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जाए हिंद जाए भारत